Hello guys, welcome to my channel. आज जो हम केस करने जा रहे हैं वो है C V J. C V J का फुल फॉर्म होता है सेरिब्रो वर्टिब्रल जंक्शन, या इसको क्रेनियो वर्टिब्रल जंक्शन भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें जो क्रेनियम और हमारा वर्टिब्रा का जो जंक्शन होता है उसको हम क्रेनियो वर्टिब्रल जंक्शन बोलते हैं। ये हमारे तीन बोन से मिलके बना होता है। ब्रेन में जो होती है हमारी ऑसिपिटल बोन, और जो वर्टिब्रा से स्टार्ट होती है एटलस और एक्सिस, ये दोनों बोन फ्यूज्ड होती हैं, जिन्हें हम सी वन या सी टू भी बोलते हैं। इनके नाम होते हैं जो कि एटलस और एक्सिस होता है। ये जो आपको इमेज देख रहे हैं वो सजाइटल व्यू में है, जिसमें आपको ऑसिटल बोन और सी वन सी टू दिख रहा है। अब जो नेक्स्ट व्यू है ये आपको कोरोनल इमेज में दिखाई दे रहा है, जो कि ऑसिपिटल का जो एरिया है वो एटलस एक्सिस से फ्यूज्ड है, यानी कि जुड़ा हुआ है, यानी कि वो जंक्शन है जहाँ पे क्रेनियम और हमारी वर्टिब्रा जुड़ रही हैं, इसलिए इसको हम सी वी जे बोलते हैं, जो कि हमारा नेक होल्डिंग और नेक मूवमेंट इनमें हम इनमें हमें ये हेल्प करता है मूवमेंट में और नेक होल्डिंग में। तो आज हम यही केस करने जा रहे हैं सी वी जे। तो चलिए आज का वीडियो हम अपना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो पेशेंट की पोजीशनिंग रहेगी वो सुपाइन ही रहेगी, और जो जैसा कि हम सर्वाइकल स्पाइन के लिए जैसा पेशेंट को लेटाते हैं सुपाइन और हेड कॉइल फिक्स करते हैं, या फिर आपके पास एन बी कॉइल है उसको लगा के हम इसको स्टार्ट करेंगे। तो जो पेशेंट की पोजीशनिंग रहेगी वो हमारी सर्वाइकल स्पाइन की तरह सेम रहती है। तो यहाँ पे हमने प्रोटोकॉल्स उठा लिए हैं, और जो हमारा पहला सीक्वेंस है वो हमारा सर्वे है, जो कि थ्री प्लेन लोकलाइज़र होता है, जिसमें आपको सैज, कोर और एक्सियल तीनों इमेज मिलेगा। तो जो हम सबसे पहले सीक्वेंस प्लान करेंगे वो हमारा कोरोनल इमेज होगा। कोरोनल में हम दो सीक्वेंस यूज़ कर रहे हैं, एक टी वन और एक स्टर। तो जो हम कोरोनल का जो प्लानिंग करते हैं बिल्कुल जो हम सर्वाइकल स्पाइन के लिए प्लान करते हैं वैसा ही रहेगा, लेकिन ये थोड़ा शॉर्ट एफ ओ बी में रहेगा, यानी कि हमें सिर्फ सी वी जे वाला एरिया ही फोकस करना है। तो हम बस वो उसी एरिया को फोकस करते हैं और इसका एफ ओ बी थोड़ा शॉर्ट रखते हैं, ताकि हमें इमेज की क्वालिटी भी ठीक मिलेगी। अगर हम ज़्यादा एफ ओ बी का करेंगे तो उसको जब जूम करके दिखाएंगे तो उसके पिक्सल पिक्सल है जो होते हैं वो फट जाते हैं, इसलिए हम उसको पहले से ही शॉर्ट एफ ओ बी का रखेंगे। और जो कोरोनल की प्लानिंग जैसा कि हम सर्वाइकल में करते हैं सेम वैसा ही करना है, लेकिन इस बार हमें इसके सी वी जे को फोकस करते हुए करना है, यानी कि हमें सी वी जे के ही पैरेलल जाना है। या सैजाइटल में जो हम प्लान करेंगे वो हमारा जो सी वी जे आपको दिखेगा सी वन सी टू जो बोन आपको सैजाइटल व्यू में दिखती है उसके ही पैरेलल हमें रखना है जिससे हमें कोरोनल इमेज में उसके ट्रायंगल शेप जो हमारा सीवीजे दिखता है कोरोनल इमेज में, वो एकदम साफ और क्लियर एक बार में ही दिखे। तो हम जो इसका सजाइटल पे कोरोनल प्लान डालते हैं वो हमारा सी वन सी टू के पैरेलल जाता हुआ आना चाहिए। तो हम यहाँ पे एक स्टर कोरोनल और एक टी वन कोरोनल, ये दो सीक्वेंस यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा हम इसमें सजाइटल में इसके तीनों सैज ले रहे हैं, टी वन, टी टू और स्टर। और हम यहाँ पे एक्सियल में भी दो सीक्वेंस या आप तीन भी कर सकते हो, या स्टर एक्सियल इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, तो आप स्टर एक्सियल का यूज़ ज़रूर करेंगे। और टी वन भी इसमें ज़रूरी होता है। अगर टी टू आप चलाना चाहते हो तो चला सकते हो, नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हो। तो जैसा कि मैंने कोरोनल का प्लान बताया था, बिल्कुल जो सर्वाइकल स्पाइन का प्लान होता है, लेकिन सी वी जे को हमें फोकस करते हुए करना है। ऐसे ही सजाइटल का भी प्लान होता है, जो हम सर्वाइकल का सजाइटल में प्लान डालते हैं सेम वैसे ही जाएगा, लेकिन वो भी शॉर्ट एफ ओ बी में जाएगा। जो आप स्क्रीन पे इमेज देख रहे हो वो स्टर कोरोनल है, जो कि हम शॉर्ट एफ ओ बी में लिया है, जिससे हमें सिर्फ इसका सी वी जे वाला एरिया ही अच्छे से दिखे। तो जो हम इसको करते हैं, हम इसको क्यों करते हैं, जैसे कि कोई भी कंजेनाइटल माइलोपैथी होती है या कुछ भी फ्रैक्चर या पॉट्स वगैरह अगर सी वी जे में होता है तो इसके लिए हम करते हैं। इसकी हिस्ट्री में आपको नेक पेन, नेक मूवमेंट, ये चीज़ें भी आपको मिलेंगी, तो इसके लिए ही हम सी वी जे का MRI करते हैं। तो जब हम जो प्लानिंग कर रहे होते हैं तो हमें सिर्फ सी वी जे वाला एरिया ही फोकस करना होता है। तो कोरोनल का जो मैंने प्लान बताया था वो तो सेम सर्वाइकल जैसा ही रहता है, लेकिन शॉर्ट एफ ओ बी का, और ऐसा ही हम इधर सजाइटल का, आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो हम मैंने सीक्वेंस उठाए हैं, पहले stir coronal, T one coronal, ये हम मैंने कोरोनल में दो कोरोनल लिए हैं, एक टी टू सैज, स्टर सैज। अगर आप टी वन सैज भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, और तीन एक्सियल यूज़ किए हैं। तो ये हमारे सी वी जे के सीक्वेंस हो गए, जो कि सर्वाइकल स्पाइन या जो भी नॉर्मल स्पाइन है उसमें ये सेम सीक्वेंस चलते हैं। तो जो हम अब एक्सियल का जो प्लान हम डालेंगे, ये जो आप सी वी जे वाला एरिया देख रहे हैं, हम सिर्फ एक ही स्लैब पूरा उठाएंगे जो कि सिर्फ सी वी जे वाले एरिया को कवर करेगा और उसका एंगल सी वी जे के परपेंडिकुलर जाएगा। तो आप कोरोनल में देखिए, मैंने बॉक्स को सी वी जे के ऊपर ही रखा है और जितना एरिया हमने कवर किया है उसमें थोड़ा सा क्रेनियम का एरिया और थोड़ा सा वर्टिब्रल एरिया हमने कवर किया, और सी वी जे वाला एरिया हमने पूरा फोकस करते हुए उसको पूरा कवर किया है। सैजाइटल में भी हमें प्लान बिल्कुल वर्टिब्रा के बिल्कुल परपेंडिकुलर डालना है और कोरोनल में भी हमने सेम बॉक्स को CVJ के ऊपर रखा है। तो ये हमारा यहाँ पे तीनों कोरो तीनों प्लान जो हमने डाले हैं, कोरोनल, सजाइटल और एक्सियल, तो ये हमारा सिर्फ CVJ को ही फोकस करते हुए जाएगा। आप कोरोनल में देखिए, जो आप कोरोनल में देख रहे हैं, जो CVJ का ट्रायंगल शेप जो हमें दिखता है, एक्चुअली हमें एटलस और एक्सिस ही दिखता है। जो ट्रायंगल शेप होता है वो एटलस एक्सिस होता है, जो कि क्रेनियम की जो बट्टी बोन होती है उसमें फिक्स होता है और वो जंक्शन होता है जो हमारे नेक होल्डिंग और नेक मूवमेंट में हमें हेल्प करता है। तो हमें बस वही एरिया देखना होता है कि उसमें कोई एडिमा या कोई कलेक्शन या कोई माइलोपैथी कॉर्ड जो वर्टिब्रा है हमारी कोई कॉर्ड में कंप्रेस तो नहीं कर रही है जिसकी वजह से माइलोपैथी तो नहीं हो रही है। तो हमें यही चीज़ें हमें CVJ के अपने स्कैन में देखनी होती हैं। तो यहाँ पे हमने इसकी तीनों प्लानिंग कर दी है। अगर आपको प्लानिंग समझ में नहीं आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, या इस केस के बारे में आपको कुछ और कुछ जानना है तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब मेरा चैनल ज़रूर करें। और आप मुझे बताइए कि आपको किस और स्कैन पे आपको वीडियो चाहिए तो वो मैं आपके लिए और भी स्कैन बनाऊंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मैं जल्दी आपके लिए बनाऊंगी। Okay, thank you.